नमस्कार, मैं सृजन एक बार फिर से स्वागत करता हूं Competition Community के YouTube Channel पर आप सभी का। और आज हम बात करने जा रहे हैं पेपर थ्री मेंस, जिसे हम जीएस पेपर वन भी कह देते हैं, क्योंकि सामान्य अध्ययन की शुरुआत यहां होती है, पेपर वन लैंग्वेज, पेपर टू निबंध के बाद। इसके पार्ट टू या भाग दो में सर्वपरिचित और सबके द्वारा पसंदीदा जो सब्जेक्ट है वो है कॉन्स्टिट्यूशन। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि प्रीलिम्स में इसका बहुत ज़्यादा वेटेज होता है, तो इसके बिना तो प्रीलिम्स की नैया पार लग नहीं सकती। और बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़े होते हैं जो विद्यार्थी होते हैं संविधान को, कॉन्स्टिट्यूशन को, लेकिन पेपर थ्री भाग दो के अंतर्गत इसका वेटेज उतना ज़्यादा नहीं है और इसलिए विद्यार्थी उतना ध्यान नहीं देते कि बोले प्रीलिम्स के नॉलेज से ही हमारा काम हो जाएगा। ध्यान से सुनेंगे, दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और दस नंबर, यानी तीस शब्द, साठ शब्द, सौ शब्द और एक सौ पच्चीस शब्दों में इस सेक्शन से संविधान के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, पूछे जाते रहे हैं। और यदि मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपके साथ लेकर के चलूं बेसिक स्ट्रक्चर का, यानी मूल ढांचे का, जिसके बारे में आप सभी जानते हैं, जो भी आप मेंस लिख रहे हैं, तो आप तत्काल बोलेंगे यदि मैं आपको दो नंबर में पूछ लूं तीस शब्दों में कि सर संविधान के वो प्रावधान या वो उपबंध जिन्हें अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता, ये ही मूल ढांचे का निर्माण करते हैं। यदि चार नंबर में बोलूं तो थोड़ा सा और डिटेल में आप बताएंगे कि सर संविधान की सर्वोच्चता यानी supremacy of the constitution, independence of judiciary यानी न्यायपालिका की स्वतंत्रता, शक्तियों का विभाजन कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच, separation of power between the executive and the judiciary, मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स, ये सारे संविधान के मूल ढांचे का निर्माण करते हैं। लेकिन यदि ये दो और चार न पूछ के, लघु उत्तरी न पूछ के दीर्घ उत्तरी में पूछ, पूछ ले, तो आप थोड़ा सा आपके पास वर्ड्स की कमी हो जाती है। इसका कारण ये है कि आपने सिर्फ उतना ही पढ़ा जितना आपके लिए जानने लायक था, जितना आपके लिए आवश्यक था, लेकिन ये यहाँ पे आठ और दस नंबर में इसकी पूर्ति नहीं करता है। तो किसी भी चीज़ को थोड़ा सा डिटेल में यदि हम जानेंगे, थोड़ा सा विस्तार के साथ में एक इंटरेस्टिंग तरीके से जानने का प्रयास करेंगे, तो न सिर्फ लघु उत्तरी बल्कि दीर्घ उत्तरी प्रश्नों को भी हम अच्छे से लिख पाएंगे। और जहां बच्चों को, विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, ये वही एरिया की नॉलेज रहने के बाद भी, क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो पता रहने के बाद भी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं लिख पाते हैं, क्योंकि पढ़ा वही होता है जो किताब में दिया होता है। ठीक है ना। तो थोड़ा सा आज एक्स्ट्रा जानेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर की यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं संविधान संशोधन अधिनियम। संविधान निर्माताओं ने आज़ादी के बाद कहा था कि समय के साथ साथ यदि आपको ज़रूरत होगी तो आप संविधान का संशोधन भी कर सकते हैं। और पहला संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था उन्नीस सौ में, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक चीज जानिए कि आर्टिकल 31 के अंतर्गत राइट टू प्रॉपर्टी यानी संपत्ति का अधिकार एक मूल अधिकार था। कब तक? चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 तक, क्योंकि चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम forty fourth constitutional amendment act 1978 के द्वारा इसे एक मूल अधिकार के रूप में खत्म कर दिया गया और इसे एक संवैधानिक अधिकार या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बनाया गया आर्टिकल 300 ए और भाग 12 में, 22 भाग हैं संविधान के, उसमें 12वें भाग में इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया गया 1978 तक। लेकिन ये डेट याद रखेंगे क्योंकि 1978 के पहले राइट टू प्रॉपर्टी या संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार था और मूल अधिकार से ही क्या निकलेंगे, मूल ढांचे की शुरुआत होगी, बेसिक स्ट्रक्चर की शुरुआत होगी। कैसे? Article constitutional amendment act article 31 right to property को थोड़ा सा चेंज करता है। कैसे चेंज करता है? भूदान आंदोलन उस समय चल रहा था, जमींदारी प्रथा बहुत ज्यादा थी, एक व्यक्ति के पास में, एक संस्था के पास में बहुत सारी जमीनें हुआ करती थी। विनोबा भावे जी ने भूदान आंदोलन की शुरुआत की और इसके माध्यम से, क्योंकि हम समाजवादी लोकतंत्र की बात कर रहे थे, कि इस कल्याणकारी राज्य की बात कर रहे थे, जो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में भी हमारे वर्णित है कि भाई सबको समान तरीके से भूमि का वितरण होना चाहिए, कोई भूमिहीन नहीं होना चाहिए, सब में बराबरी होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए। और इसी के अंतर्गत इन्होंने थोड़ा सा प्रावधान चेंज कर दिया था राइट टू प्रॉपर्टी के अंतर्गत, जिसमें शंकरी प्रसाद ने क्या कर दिया, केस कर दिया। कब? 1951 में ही। ऐसा वो किस लिए कर पा रहे थे? क्योंकि यदि सरकार आपका कोई भी मूल अधिकार लेती है तो रिट पिटीशन आप लगा सकते हैं, रिट पिटीशन जिसके अंतर्गत आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट आप सीधा जा सकते हैं और आर्टिकल 226 के अंतर्गत आप सीधा हाई कोर्ट जा सकते हैं कि आपके मूल अधिकारों का हनन हो रहा है। यही किया शंकरी प्रसाद ने उन्नीस सौ इक्यावन में, जहां उन्होंने कहा कि भाई हमारा तो राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो कर्टेल हो रहा है। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट भी क्या करता है भाई, सरकार की मंशा पर काम करता है कि सरकार की यदि मंशा अच्छी है, लोक कल्याण में है, लोक हितकारी है, तो उस तरीके से चीजों को देखता है। आर्टिकल 13 क्या कहता है, देखिए दो आर्टिकल बहुत ज्यादा ध्यान रखेंगे आप, आर्टिकल 13 और आर्टिकल अड़सठ, तीन सौ अड़सठ, ठीक है। ये आर्टिकल 368 आप सभी जानते हैं संविधान संशोधन के लिए है, power of parliament to amend the constitution, ठीक है ना। आर्टिकल 13 क्या कहता है, कोई भी ऐसा कानून नहीं होना चाहिए, चाहे संविधान संशोधन के माध्यम से चाहे वैसे भी, जो फंडामेंटल राइट को यानी किसी भी प्रकार के मूल अधिकार का हनन करे, ठीक है। तो यहां शंकरी प्रसाद कह रहे थे कि भाई हमारा राइट टू प्रॉपर्टी क्या हो रहा है, उसका हनन हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए आर्टिकल 13 के अंतर्गत जो लॉ लिखा हुआ है, और ध्यान से देखेंगे इस लॉ में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लॉ नहीं लिखा हुआ है, कहने का मतलब ये साधारण लॉज की बात कर रहा है, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लॉ यानी संविधान संशोधन अधिनियम मूल अधिकारों में परिवर्तन कर सकता है। ये सर शंकरी प्रसाद केस में किसने कहा था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, ठीक है ना। और देखते हैं कौन सा केस, गोलकनाथ केस, ठीक है।
गोलकनाथ केस जो आया था 1967 में, और गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना बयान बदल दिया। ऐसा सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। देखिए, जैसे संविधान में समय के साथ साथ संशोधन हो सकते हैं, वैसे ही सुप्रीम कोर्ट भी अपने डिसीजंस में परिवर्तन कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट के जितने भी डिसीजंस हैं वो कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहलाते हैं, और समय के साथ साथ यदि वो कोई बदलाव चाहता है तो कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड को लेकर के या तो उस डिसीजन को वैसा ही रख सकता है या तो उसको परिवर्तित भी कर सकता है। तो शंकरी प्रसाद केस में जो कहा था उसको परिवर्तित कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने गोलकनाथ केस 1967 में, और कहा कि पार्लियामेंट चाहे तो संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से क्या कर सकती है, फंडामेंटल राइट्स को अब नहीं ले सकती है, एब्रिज नहीं कर सकती है। कहने का मतलब उन्होंने कहा कि आर्टिकल 13 में जो लॉ लिखा हुआ है, जो कानून लिखा हुआ है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट भी इसमें शामिल है, यानी कोई भी संविधान संशोधन अधिनियम भी किसी भी प्रकार के मूल अधिकारों का हनन वंचन नहीं कर सकता है। No constitutional amendment act can abridge और take away any of the fundamental rights. ठीक है, तो गोलकनाथ केस में अपना डिसीजन क्या कर दिया, सरकार ने रिवर्स कर दिया। लेकिन यहां पे भी बेसिक स्ट्रक्चर अभी तक दिखाई नहीं दिया था। हालांकि जेनेसिस यहीं से शुरू हुआ है बेसिक स्ट्रक्चर का। बेसिक स्ट्रक्चर कहां दिखाई देता है, जहां पे पहली बार केशवानंद भारती केस, जो सबसे फेमस केस है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का अभी तक का, केशवानंद भारती केस, इसमें पहली बार 13 जजों की बेंच बैठी थी। 68 दिनों तक इसका फैसला चला था और 703 पेज का इसका जजमेंट आया था। ठीक है, शंकरी प्रसाद केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार कोई भी फंडामेंटल राइट ले सकती है संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से। गोलकनाथ केस में पलट दिया और कहा कि संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से फंडामेंटल राइट को नहीं लिया जा सकता है। केशवानंद भारती में फिर से सुप्रीम कोर्ट ने पलटी मारते हुए कहा कि देखिए, संविधान संशोधन अधिनियम आप करिए, फंडामेंटल राइट को भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने एक शब्द का यूज किया, मूल ढांचा या बेसिक स्ट्रक्चर। बोले आप कोई भी संविधान संशोधन अधिनियम करें, संविधान न सिर्फ मूल अधिकार बल्कि संविधान के 22 भागों में से कोई सा भी भाग आप परिवर्तित कर सकते हैं, लेकिन संविधान का मूल ढांचा बेसिक स्ट्रक्चर खराब नहीं होना चाहिए। बोले ये क्या है, ध्यान से सुनिएगा। अब आपको मैं एक चीज बता रहा हूं कि इस 13 जजेस की बेंच में यहां यह बताना लाजमी हो जाता है कि जीत किसकी हुई थी, केशवानंद भारती की। केशवानंद भारती इडनीर मीठ केरल के प्रमुख थे और राइट टू प्रॉपर्टी मूल अधिकार के तहत इन्होंने रिट पिटीशन लगाया था सुप्रीम कोर्ट में, जहां इनकी जीत हुई थी। क्योंकि आप याद रखिए 1973 चल रहा है, 1978 तक राइट टू प्रॉपर्टी संपत्ति का अधिकार एक मूल अधिकार था। यहां इनकी जीत इसलिए हुई थी क्योंकि सात छः से निर्णय आया था, सात लोगों ने केशवानंद भारती के पक्ष में डिसीजन दिया था, लेकिन जो छह लोग थे उन्होंने सरकार के पक्ष में डिसीजन दिया था। इसमें एक थे ए एन रॉय यानी अजोय नाथ रॉय, और भारत की जो सरकार थी तत्कालीन उसने क्या किया, ए एन रॉय को चीफ जस्टिस बना दिया। बोले सर इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत इसलिए है क्योंकि अभी तक जो सीनियर मोस्ट जज होते थे वो ही चीफ जस्टिस या मुख्य न्यायाधीश बनते थे सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन पहली बार जस्टिस ग्रोवर, जस्टिस हेगड़े और जस्टिस शैलात, ये तीन जो जजेस थे ए एन रॉय के ऊपर थे, सीनियर थे, इनकी सीनियरिटी को ब्रीच करके यानी इनको ठेंगा दिखा करके आगे चौथे नंबर में जो थे ए एन रॉय, इनको संविधान के खिलाफ क्या बना दिया गया, सीजेआई। और मैं क्यों कह रहा हूं संविधान के खिलाफ, क्योंकि यहां पे एग्जीक्यूटिव ने यानी कार्यपालिका ने कहां पे डाका डाला था, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे, यानी न्यायपालिका की स्वतंत्रता पे। और इसके बाद चला फर्स्ट जजेस केस, सेकंड जजेस केस, थर्ड जजेस केस, और अब एनजेएसी जिसे फोर्थ जजेस केस भी कहा जा रहा है। तो कॉलेजियम सिस्टम हुआ जहां अब न्यायपालिका ही डिसाइड करती है कि किसको जज बनाना है, चीफ जस्टिस बनाना है और जजेस बनाना है। हालांकि इसके भी कई तर्क दिए जाते हैं इसके भी विरोध में, लेकिन यहां पे कॉलेजियम सिस्टम यहीं से शुरू होता है जहां पे एक बार नहीं दो बार, 1976 में एच आर खन्ना सीनियर मोस्ट थे, उनके ऊपर जस्टिस बेग को बना दिया गया चीफ जस्टिस, उनकी भी सीनियरिटी को ब्रीच करके। और ये इमरजेंसी का समय था जहां एच आर खन्ना ने यह निर्णय दिया था कि right to life and personal liberty, दैहिक स्वतंत्रता का और जीवन जीने का अधिकार जो अनुच्छेद 21 देता है, right to life and personal liberty, इसको इमरजेंसी के दौरान भी छीना नहीं जा सकता। ये एच आर खन्ना जी ने कहा था और इनको, इनकी सीनियरिटी को हटा करके किसको बना दिया गया था, बेग साहब को बना दिया गया था, जस्टिस बेग को चीफ जस्टिस बना दिया गया था। ऐसा दो बार हुआ, इसलिए जजेस फर्स्ट जजेस, सेकंड जजेस, थर्ड जजेस केस चले। और केशवानंद भारती में ही जो सूटकेस से पिटारा निकाला था सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर का, इस बेसिक स्ट्रक्चर का ही बार बार हवाला देते हुए आपको करंट से लिंक करना है तो निन्यानवेवां जो संविधान संशोधन अधिनियम हुआ, नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ 2014 में, और जहां एनजेएसी यानी नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन की बात की जा रही थी 2015 में स्थापित करने की, कि भैया एक चीफ जस्टिस और दो जज रहेंगे और सरकार की तरफ से एक लॉ मिनिस्टर रहेंगे और दो एमिनेंट पर्सनालिटीज रहेंगे, मतलब कुल छह लोग रहेंगे, जिसमें तीन किसके, कार्यपालिका के, तीन न्यायपालिका के। एनजेएसी को सरकार ने रद्द कर दिया, निन्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम को सरकार ने रद्द कर दिया, किसके माध्यम से? बेसिक स्ट्रक्चर के माध्यम से, यानी मूल ढांचे के माध्यम से। सरकार ने कहा कि ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के खिलाफ है, यानी ये न्यायपालिका की स्वतंत्रता का हनन करता है, ठीक है। और दूसरी चीज, सेपरेशन ऑफ पावर दिया गया है, कहां? Directive principles of state policy में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, किसके बीच? कार्यपालिका के बीच और न्यायपालिका के बीच। तो ये जो सेपरेशन ऑफ पावर है ये बना रहना चाहिए। ये जो पावर है वो कॉलेजियम सिस्टम के अंतर्गत न्यायपालिका का है, कार्यपालिका का नहीं। तो बेसिक स्ट्रक्चर जहां शंकरी प्रसाद केस से लेकर के केशवानंद भारती केस में जेनेसिस लेता है और आज तक सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस को वो अफेक्ट करता है और आने वाले समय भी करता जाएगा। लेकिन जानने वाली बात यह है कि बेसिक स्ट्रक्चर संविधान में कहीं लिखा हुआ नहीं, नहीं सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी कोई लिस्ट बनाई है कि भैया ये बेसिक स्ट्रक्चर है। और बेसिक स्ट्रक्चर ध्यान रखेंगे, कई जगह आपको मिलेगा 1935 से लिया गया है, जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, बिल्कुल गलत बात है। देखिए बेसिक स्ट्रक्चर खुद भारतीय न्यायपालिका का जेनेसिस है, ठीक है। हालांकि इसके अंदर की मैं चीजें आपको कुछ बताऊंगा। बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत जो आज तक के निर्णय हुए हैं सरकार के, यदि लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको लिखने ही आ जाए तो आप क्या याद रखेंगे, तो बहुत ध्यान से सुनेंगे, आप याद करेंगे भारत की प्रस्तावना, ठीक है, कि we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens justice यानी न्याय, social economic and political, liberty यानी स्वतंत्रता of thought expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity यानी समता का अधिकार, and to promote among them all fraternity यानी बंधुता बढ़ाने के लिए fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation यानी भारत की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। Do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. संविधान की मूल आत्मा है प्रस्तावना और यहीं से निकल के आता है हमारा मूल ढांचा। बहुत ध्यान से देखेंगे आप यहाँ पे सारी चीजों को कि सॉवरेन यानी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी हम किसी के अधीन नहीं हैं, हम अपना डिसीजंस खुद ले सकते हैं। हम जी ट्वेंटी के मेंबर हैं, हम एसियान के मेंबर हैं, हम ब्रिक्स के मेंबर हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम सोवरिन हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, यानी हम अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी अखंडता, इन शब्दों को बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। ठीक, सोशलिस्ट और सेकुलर यानी समाजवादी और पंथ निरपेक्ष। अब बहुत ध्यान से सुनेंगे, बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में यदि मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स में आप सुनते होंगे या राजनीतिक माहौल में आप सुनते होंगे कि हिंदू राष्ट्र बनेगा, मुस्लिम राष्ट्र बनेगा, ईसाई राष्ट्र बनेगा, सिख राष्ट्र बनेगा। देखिए, भारत मल्टी रिलीजियस कंट्री है, विभिन्न धर्मों का देश है। ना यहाँ हिंदू राष्ट्र बन सकता है, ना मुस्लिम राष्ट्र बन सकता है, ना सिख राष्ट्र बन सकता है, ना ईसाई राष्ट्र बन सकता है। यहाँ सभी धर्मों का बराबर सम्मान किया जाता है, सभी धर्मों को बराबर संरक्षण दिया जाता है। वेस्ट में ऐसा नहीं है। यदि आप अमेरिका में जाएं तो वहां चर्च और रिलीजन, मतलब रिलीजन और पॉलिटिक्स दोनों अलग-अलग हैं। चर्च और पॉलिटी अपना अलग-अलग काम करती हैं, सेपरेट, उनका कोई लेना देना आपस में नहीं है। लेकिन यहाँ राजनीति जो है, जो पॉलिटी जो है, वो सभी धर्मों का बराबर संरक्षण करती है। और जब तक संविधान है, जब तक संविधान का मूल ढांचा है, किसी भी एक धर्म का, किसी भी एक पंथ का, न सिर्फ धर्म की बात करता है बल्कि पंथ की बात करता है, विभिन्न पंथों की, विभिन्न जातियों की, सबको संरक्षण प्राप्त है। इस प्रकार की चीज हो नहीं सकती जब तक संविधान का मूल ढांचा, इस चीज को याद रखिएगा। लोकतंत्र है, जनता का, जनता का, जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा शासन, लोकतंत्र है हमारे यहाँ। रिपब्लिक, ठीक है ना, यानी गणतंत्र, स्वतंत्र तो हो गए थे और संविधान आने के बाद हम क्या हो गए, हम गणतंत्र भी हो गए। हमारा अपना संविधान है, हमारी अपनी नियमावली है जिसके अनुसार हम चलते हैं। तो ये जो सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक, ये चारों चीजें संविधान का मूल ढांचा है जिसको सरकार चाह भी ले तो अपने किसी भी संविधान संशोधन अधिनियम से परिवर्तित नहीं कर सकती है, क्योंकि ये संविधान की आत्मा है। ठीक, और जब बात आएगी जस्टिस की, तब बात किसकी आएगी, न्यायपालिका की स्वतंत्रता की, यानी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की। ठीक है, रूल ऑफ लॉ यानी विधि का शासन। ठीक है ना, तीसरे नंबर पे यदि हम बात करें तो ये जस्टिस किसकी किसकी बात करता है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय की ये बात करता है। ठीक है ना, तो ध्यान से सुनेंगे, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की ये बात करता है, social, economic and political justice की ये बात करता है। तो जहां मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स राजनैतिक न्याय प्रस्तुत करते हैं, वहीं यदि हम डीपीएसपी की बात करें या राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात करें तो वो एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की बात करते हैं, यानी लोगों के हित में, लोगों के हितार्थ काम होगा, उनको सामाजिक और आर्थिक न्याय मिलेगा। ये कौन कहता है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहते हैं। और फंडामेंटल राइट राजनीतिक न्याय की बात करता है, पॉलिटिकल जस्टिस की बात करता है। तो डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट भी भारत के मूल ढांचे का एक अभिन्न अंग है, एक अभिन्न अंग है जिसको आप चेंज नहीं कर सकते किसी भी संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ठीक है ना। उसके बाद लिबर्टी की हम बात करते हैं, स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, और समानता का अधिकार। तो आर्टिकल 14 से 18 तक जहां आपको समानता का अधिकार प्राप्त होता है, वहीं आर्टिकल 19 से 22 तक आपको स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त होता है। तो जहां समानता है वहां स्वतंत्रता भी है, और फिर आगे 25 से 28 में आपको धार्मिक स्वतंत्रता भी मिलेगी, कल्चर और एजु-, और एजुकेशनल राइट्स भी मिलेंगे। कहने का मतलब सांस्कृतिक और शिक्षा की भी स्वतंत्रता मिलेगी। यानी संविधान में ही अधिलिखित है, अधिनियमित है कि ये सारी चीजें भारत का मूल ढांचा है और इसको परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। Unity and integrity of the nation, Bharat के संविधान का पहला आर्टिकल क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 1 कहता है कि भारत राज्यों का संघ होगा, ठीक है। India will be union of states. कहने का मतलब ये कोई समझौता नहीं है राज्यों के बीच और कोई राज्य इससे अलग नहीं हो सकता, इसकी अखंडता ही इसका मूल ढांचा है। कहने का मतलब सर यदि हम बात करें तो रूल ऑफ लॉ तो हमने लिया था ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से, ब्रिटिश संविधान से, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी और जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक पुनरावलोकन और न्यायपालिका की स्वतंत्रता हमने अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया था। तीसरे नंबर पर सर यदि हम बात करें तो हम federation with a strong centre यानी संघ किसके साथ, एक मजबूत केंद्र के साथ, ये हमने कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया था। लेकिन ये सारी चीजें किस में आ रही हैं, बेसिक स्ट्रक्चर में आ रही हैं। बेसिक स्ट्रक्चर कहीं अलग से नहीं लिया गया, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर जो चीजें हैं वो हमने कहीं ना कहीं से ली हैं। क्लियर है? तो इस चीज को बिल्कुल याद रखेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर की जब भी बात आए तो आप आराम से संविधान की प्रस्तावना के साथ में ही संविधान की आत्मा को भी समझ सकते हैं कि संविधान ही सबसे सर्वोच्च है, तो संविधान की सर्वोच्चता मूल ढांचा है। भारत की न्यायपालिका यूनिफाइड है, जुडिशरी हमारी, तो न्यायपालिका की स्वतंत्रता भी हमारा क्या है, मूल ढांचा है। जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनरावलोकन यानी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड के तहत सुप्रीम कोर्ट चाहे तो कोई भी डिसीजन पे जाके फिर से जनता के हितार्थ लोक कल्याण में उस डिसीजन को चेंज कर सकता है, जैसे केशवानंद भारती में किया मूल अधिकार। तो जो जुडिशियल रिव्यू है, न्यायिक पुनरावलोकन है, वो भी भारत का के संविधान का एक मूल ढांचा है।
भारत के मूल अधिकार जो संविधान के द्वारा मूल अधिकार दिए गए हैं वो भारत के नागरिकों के लिए राजनैतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं, इसलिए वो भी एक मूल ढांचा है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व सामाजिक और आर्थिक न्याय की बात करते हैं, यानी सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस की बात करते हैं, इसलिए वो भी एक मूल ढांचा यानी बेसिक स्ट्रक्चर है। इस प्रकार से संविधान की यदि आप आत्मा को समझेंगे, संविधान को ठीक से भी फील भी करेंगे, अपने अंदर जानेंगे भी, तो ऐसे प्रकार के इस प्रकार के कोई भी प्रश्न आए, आप आराम से, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो चाहे इंटरव्यू, आप आराम से इसका उत्तर दे सकते हैं। Competition Community की पूरी टीम की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। एक मार्च से हम इसी तरीके के एनालिसिस के साथ में मिलेंगे हमारी शुरू होने वाली मंगला चौक में हमारी ऑफलाइन क्लासेस में, जहां प्रीलिम्स और इंटीग्रेटेड बैच में हम आराम से साल दर साल के आए हुए प्रश्नों के आधार पे, उसके एनालिसिस के आधार पर, और अभी हमारी सभी आप जो अनुभवी शिक्षकों की टीम देख रहे हैं उसके मार्गदर्शन में आप जरूर अपनी सफलता सुनिश्चित करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।